मध्य प्रदेश के उज्जैन के पास बड़नगर में पुलिस महकमे में आरक्षक की नौकरी दिलाने के नाम पर युवती से सात लाख रुपयों की ठगी का मामला सामने आया है। फरियादी युवती के मुताबिक बीते तीन वर्षों से अपनी सरकारी नौकरी के इंतजार में आरोपी को घर के गहने बेचकर अब तक सात लाख रुपए दे, से ज्यादा दे चुकी है। पुलिस ने खुलासा किया कि आरोपी किशोर माली पहले भी ठगी की वारदात को अंजाम दे चुका है, जिसमें उसको सजा भी हो चुकी है। फिलहाल आरोपी को बड़नगर पुलिस ने धारा 420 में गिरफ्तार किया है। ग्रामीण एडिशनल एसपी रविंद्र वर्मा ने बताया कि बड़नगर की रहने वाली युवती पायल रिचा पिता महादेव द्वारा शिकायत की गई थी कि मेरे साथ पुलिस कांस्टेबल की नौकरी दिलाने का झांसा देकर किशोर माली निवासी उज्जैन द्वारा सात लाख की ठगी की गई है। युवती ने पुलिस को जानकारी देते हुए बताया कि 2017 में उसने पुलिस भर्ती परीक्षा दी थी। आरोपी युवती को वहां वहीं परीक्षा के दौरान मिला था। इसके बाद से ही आरोपी किशोर माली द्वारा उसे कहा जा रहा था कि तुम्हारे आदेश जल्द ही करवा दूंगा और तुम्हारी नियुक्ति स्पोर्ट्स कोटे से हो जाएगी। ऐसा झांसा देकर आरोपी द्वारा युवती से बीते तीन सालों से सात लाख रुपयों की ठगी की घटना को अंजाम दे दिया। Bureau report, voice of MP, Ujjain.